छत्रपति संभाजी महाराज कई दिनों से पन्हालगढ़ पर ही थे। आज उन्हें अपने पिता छत्रपति शिवाजी महाराज की बहुत याद आ रही थी। पन्हालगढ़ पर उनका दम घुट रहा था। उन्हें राजाराम महाराज के शादी में भी बुलाया नहीं था। शिवराय की तबीयत दिन ब दिन बिगड़ती जा रही थी। यह खबर उनके कानों तक आती रही। कुछ कारणवश वो रायगढ़ तक पहुंच नहीं पा रहे थे। एक दिन छत्रपति संभाजी महाराज पन्हालगढ़ के ऊपर से नीचे घने जंगल की ओर देख रहे थे। नीचे छोटे छोटे रास्ते नजर आ रहे थे। उसी रास्ते पर दो आदमी आते हुए उन्हें नजर आए। संभाजी महाराज नीचे उतरे। दो जासूस अपने साथ कुछ खलीता लेकर जा रहे थे। उसमें से एक खंडोजी नाइक और दूसरा गणोजी कावड़े था। ये दोनों स्वराज के खुफिया जासूस थे। पन्हालगढ़, विशालगढ़ से लेकर रायगढ़ तक इस रास्ते पर हमेशा उनका आना जाना रहता था। वो दोनों भी आज रायगढ़ से आ रहे थे। वो जासूस आगे निकलने लगे। वैसे छत्रपति संभाजी महाराज एकाएक उनके सामने प्रकट हुए। वो दोनों भी घबरा गए। तब शंभू राजा ने ही पूछा, तुम कल दोपहर से ही रायगढ़ से निकले हो क्या? जी जी मालिक। उन दोनों के चेहरे पर घबराहट नजर आ रही थी। उनमें से एक बोला, सरकार जरा हम जल्दबाजी में हैं, हमें हमें निकलना चाहिए। ऐसा कहकर वो दोनों आगे राहों पर चलने लगे। शंभू राजा को उनका बर्ताव देखकर जरा विचित्र प्रकार नजर आया। उन्होंने जासूसों को रोकने के लिए कहा, अरे रुको रुको, इतनी जल्दबाजी किस लिए? खंडोजी ने कहा, दिन ढलने से पहले जरा विशालगढ़ पहुंचना है हमें। शंभू राजा ने उन पर अपनी कड़ी नजर रखते हुए उंगलियों के इशारों से उन्हें अपने पास बुलाया। वो दोनों डर के मारे अब कांपने लगे थे। दोनों को भी पसीना छूट गया था। शंभू राजा जोर से बोले, खंडोजी क्या है तुम्हारे पास, क्या छुपाया है तुमने? गणोजी ने कहा, कुछ नहीं, कुछ नहीं मालिक, कुछ नहीं, यह अपने अपने ही कुछ पत्र किलेदार के नाम के। शंभू राजा के मन का संदेह बढ़ने लगा। उन्होंने अपने सैनिकों को बुलाया। उन्होंने जासूसों के पास से सभी पत्र अपने कब्जे में ले लिए। उनमें से एक पत्र था किलेदार विठ्ठलराव त्रिंबक के नाम से और दूसरा पत्र था बहिर्जी नाइक के नाम से। संभाजी राजा ने उस खत पर नजर डाली। उसमें लिखा था, यह रायगढ़ पे बहुत ही विकट परिस्थिति है, पर किसी भी हालात में छत्रपति संभाजी राजा कैद होना चाहिए। युवराज को कैद करके बड़े सावधानी से रहो। किसी के हुक्म से कैद हुए इसकी किसी को भी खबर बात नहीं लगनी चाहिए। आगे की जानकारी और आदेश आपको मिलते रहेंगे। ऐसा पढ़कर शंभू राजा भयंकर क्रोधित हुए। वो जासूस उनके नजरों का सामना नहीं कर सके। वो बहुत ही घबरा गए। युवराज जोर से उन पर चिल्लाए, सच बताओ क्या चल रहा है रायगढ़ पर? हमें कैद करने की साजिश के पीछे किसका हाथ है? हमारे मातोश्री सोयराबाई का या अन्नाजी दत्तों का? उतने में अपने पिता की याद शंभू राजा को आई। वह व्याकुल स्वर में होकर कहने लगे, हमारे आबा साहब कैसे हैं? उनकी तबीयत कैसी है? कौन से हालात में जी रहे हैं वो? युवराज ने सवालों की बरसात शुरू कर दी। वो दोनों जासूस विचार कर रहे थे, हम भयानक बुरी खबर हमारे युवराज से छुपा रहे हैं। स्वराज के होने वाले छत्रपति से हम झूठ बोल रहे हैं।
वैसे वो दोनों छोटे बच्चे की तरह रोने लगे। संभाजी राजा के पैर पकड़कर जोर जोर से रोने लगे, दया याचना कर रहे हैं, सरकार हमें माफ कर दो, हमें, हम सीधे साधे आदमी रायगढ़ से जो काम बताया गया वही कर रहे हैं, पर, पर आपके निजी झगड़े में हमें मत फंसाओ, हमें छोड़ दो युवराज। शंभू राजा ने अपने साथियों को इशारा किया, इन दोनों को गिरफ्तार करो। पन्हालगढ़ के किलेदार विठलराव त्रिंबक और बहिर्जी नाइक को बुलावा भेजा गया। सभी तरफ की जानकारी लेना शुरू कर दिया और तब ध्यान में आया कि शंभू राजा को कैद करने के लिए बहुत बड़ा कारस्थान रचा जा रहा है। शंभू राजा ने खंडोजी को फिर से एक बार प्रश्न किया, खंडोजी अब कौन सा भी नाटक मत करो, सच क्या है बता दो। हमारे आबा साहब की तबीयत कैसी है, कौन से हालात में जी रहे हैं वो, क्या हालत है उनकी? खंडोजी अब डर से थर-थर कांपने लगे थे। उसने छत्रपति संभाजी राजा से छिपाई हुई खबर महाभयंकर थी। वो बताते समय उनकी रूह कांपने लगी। वो अपना रोना रोक नहीं सके। वो जोर जोर से रोते हुए कहने लगे, युवराज, युवराज, आपके नसीब ने आपके साथ बहुत बड़ा धोखा किया। आपको मिले बगैर आपके पिता, आपके आबा साहब, हम सबके छत्रपति, हमारे मसीहा, हम सबको छोड़कर चले गए हमेशा के लिए। वह भयंकर खबर सुन के वहां पर उपस्थित सभी पर आसमान टूट पड़ा। पन्हालगढ़ पर दुख भरी घटा छाई। सभी लोग फुट फुट कर रोने लगे। वहां के सेवक, नौकर, दास, दासी, सिपाही, किलेदार दुख सागर में डूब गए। उस भयंकर खबर का छत्रपति संभाजी महाराज पर तो अलग ही असर पड़ा। वो दुख के मारे जोर जोर से नहीं रोए, उन्होंने आक्रोश नहीं किया, पर एकाएक किसी पर्वत से बड़ी पाषाण की मूरत गिर जाए उस तरह शंभू राजे अचानक जमीन पर गिर गए। उन्हें मूर्छा आई ऐसा कहे तो उनकी आंखें खुली थी, अगर मूर्छा नहीं आई ऐसा कहे तो उनकी हलचल भी कुछ नहीं थी। सभी जन संभाजी महाराज की तरफ भागने लगे। किसी ने नींबू तो किसी ने प्याज लाकर शंभू राजा के नाक को लगाने लगे। यशुबाई को तो कुछ समझ नहीं रहा था। वह दृश्य देखकर वो जोर जोर से रोने लगी, जोर जोर से चिल्लाने लगी। कई समय के बाद पीड़ा से त्रस्त हुआ वनराज जैसे गरज उठता है वैसे शंभू राजा गरज उठे, आबा साहब, आबा साहब। कवि कलश और कई साथियों ने उन्हें नियंत्रित करने की कोशिश की, पर शंभू राजे अब तूफान हो चुके थे। उस तूफान को नियंत्रित करने वाले सभी इधर उधर बिखर गए। अपने आगोश में एक गोल पत्थरी खंबे को लेकर वो जोर जोर से रोने लगे, उस पर अपना सिर पटकने लगे, आबा साहब, आबा साहब, हमें छोड़कर आप कैसे चले गए? वह दृश्य देख सबका दिल चीरता जा रहा था। बहुत देर तक वो जमीन पर लेटे हुए रो रहे थे। कई लोगों ने उन्हें समझाने का प्रयत्न किया। बड़े ही देर से शंभूराजा थोड़े शांत हुए। जलपात्र से उन्हें पानी पिलाया गया। भूकंप के बाद जमीन की जैसी अवस्था होती है वैसी अवस्था संभाजी राजा की हो गई थी। वो उस जासूस पर फिर से एक बार चिल्लाए, अगर तुम लोगों को हमारी मजाक करने की लहर आई होगी तो वैसा बताओ, कह दो एक बार कि हमारे आबा साहब अभी भी जिंदा है। कैसे हमें अकेला छोड़कर जा सकते हैं वो इतने जल्दी?
खंडोजी बोला, युवराज, दुर्भाग्यवश यह खबर सच है। केवल सात दिनों में ही उनका बुखार बढ़ता गया और शिवराय हमें हमेशा के लिए छोड़कर चले गए। कवि कलश ने कहा, और महाराज का अंतिम संस्कार किसने किया? काले हौद के पास रायगढ़ के चंद लोगों के माध्यम से शिवराय को मंत्राग्नि दिया गया, पर आखिरी क्रियाकर्म किसके हाथों हुआ? राजाराम महाराज के हाथों। संभाजी महाराज ने कहा, क्यों? पिता के अंतिम संस्कार का अधिकार शास्त्रों में ज्येष्ठ पुरुषों को बहाल किया है ना? यह भूल गए क्या तुम्हारे शास्त्री पंडित और रायगढ़ के सभी जिम्मेदार लोग? शंभू राजा की आंखों से लगातार आंसू निकल रहे थे। अन्याय के आग में उनका बदन जल रहा था। अंतिम संस्कार का निर्णय हमें छोड़ के हमारी मातोश्री सोयराबाई ने यह निर्णय कैसे लिया? क्यों? शिवराय का ये शंभू जीवित नहीं था, मर गया था। हमारे आबा साहब को, हमारे युग प्रवर्तक पिता को अग्नि देने के लिए हम इतने भी अपवित्र हो गए थे। एक आम इंसान, स्वराज का एक नौकर समझकर तो बुलाना चाहिए था हमें। कम से कम इस दुर्दैवी संभाजी को अपने महाप्रतापी पिताजी के चिता पर, उनके पैरों पर दो चार फूल अर्पण करने का तो सौभाग्य मिल सकता था।